हमारे भूवा के लड़के की हत्या करके उसकी लास को गाउं के एक किलोमीटर दूरी पनहार की किनारे गाजाहर में जल्वा डाली है जिसकी जली हुई अस्ति उस कंकाल उस गजाहर में जली मौजूद है एक लाठी बरामत हुई है जिस पर खून लगा हुआ है और एक बोरी बरामत हुई है जो घर में ही मिली है जहां उस बोरी पर भी खून लगा हुआ है अवास्ति अभी वहां गजार में मवजूद है हड्डियों और खुन से सना बोरा लेकर एक बुजुर्ग पुलिस स्टेशन जा पहुचा पुलिस से गुहार लगाई साहब मेरे बेटे के कातिल का पता करी जिस बेटे की तलाश में पिता दरदर भटकता रहा उसकी हड्डियों से ही उसे संतोश करना पड़ा वो तो इस तलाश में था कि बेटा कहीं गया होगा आज आएगा लेकिन उसे नहीं पता था कि उसका बेटा फिर कभी नहीं लोटेगा 36 दिनों के बाद एक पिता को उसके बेटे की खबर मिलती है लेकिन खबर सुनते ही पिता के पैरो तले जमीन ही खिसक जाती है दरसल मामला यूपी के अमेठी का है जहां धोरहवा गांग के रहने वाले दिनेश तिवारी का बीते 14 फरवरी से ही कोई खबर नहीं थी जिसके बाद परिजनों ने थाने में गुमशूदगी का मुकदमा दर्ज करा दिया इस मामले की पुलिस जांच कर रही थी लेकिन पुलिस के हाथ खाली के खाली ही थे इसी बीच दिनेश के पिता हरी प्रसाद अपने बेटे की तलाश खुद भी किया करते थे आपको बता दे कि हरी प्रसाद लुधियाना में नौकरी करते थे और उनके बहु बेटे ही गाव में रहते थे होली से पहले ही हरी प्रसाद घर आये थे लेकिन उनका बेटा घर पर नहीं था इस पर हरी प्रसाद ने अपनी बहु से बेटे के बारे में पूछा बहु ने बताया कि दिनेश 14 फरवरी से ही गायब था जिसके बाद पिता ने हर जगा पता किया लेकिन किसी को उनके बेटे दिनेश के बारे में कुछ नहीं पता था इसी बीच हरी प्रसाद अपनी बहु के हाव भाव में बहुत से बदलाव नोटिस करने लगा तभी मौका देखते ही हरी प्रसाद ने बहु से अपने बेटे के बारे में सकती से पूस्ताच की शुरुआत में तो बहु आना कानी करती रही लेकिन तभी एका एक उसमें कुछ ऐसा बोल दिया जिसे सुन हरी प्रसाद के पैरो तले जमीन ही खिसक गई दरसल दिनेश की बीवी का किसी और से अफेर चल रहा था जिसकी वज़ा से दिनेश की हत्या की गई थी दिनेश की पतनी ने अपने ससूर से बताया था कि 14 फरवरी को ही वो अपने प्रेमी के साथ मिलकर दिनेश को मौत की नीन सुला दी थी मारने के बाद दिनेश की बोड़ी को पुआल में जला दिया था फिर तो 36 दिन बाद दिनेश के पिता को आखिर कार उसके बेटे के बारे में खबर मिली इसके बाद जैसे तैसे वो भागते हुए खेत में पहुंसते हैं और वहाँ पड़े पुवाल यानि सूखी जली हुई घास में अपने बेटे की हड्डियों को गले से लगा कर चीखने लगते हैं जो घर में ही मिली है जहां गोरी पर भी खून लगा हुआ है अवस्ति अभी वहां गजहर में मवजूद है उस हड्डि की जांच की जाए और उसका जो नंबर है लड़की क्या मतलब पत्नी क्या प्रीती क्या उसका 13 तारिक से ले करके आज तक के काल डिटेल अगर खंगाल जाएगा तो घटना अपने आप अस्पस्ट हो जाएगी आपको बता दे कि पूआल में मिली हड्डियों को पुलिस ने जांच के लिए भेज दिया है और इसके साथ ही पुलिस इस मामले में तहकीकात कर रही है भीरो रिपोर्ट क्राइम तव भीरो